Dear children, good morning. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर थ्री, शब्द और वाक्य। इंग्लिश में इसे कहते हैं वर्ड्स एंड सेंटेंस। शब्द यानी कि वर्ड्स, वाक्य यानी कि सेंटेंस। सबसे पहले हम शब्द पे बात करेंगे। शब्द किसे कहते हैं? पिछले चैप्टर में आपने पढ़ा है कि वर्ण किसे कहते हैं। हिंदी के जितने भी अक्षर हैं वो सारे वर्ण हैं, जैसे क, च, प, म, वो सारे वर्ण हैं। उदाहरण के तौर पर यहाँ हम देखते हैं फ, उ, ल, अ, ये सारे वर्ण हैं। यदि इन वर्णों को जोड़ दिया जाए और जोड़ के लिखा जाए तो उससे शब्द बनता है। इन सभी को हमने जोड़ा, जोड़ के लिख दिया तो बन गया फूल। आधा फ, बड़ी उ, आधा ल और अ, क्या इनके मिलन से बना? फूल। तो यानी कि वर्णों के मिलन से जो बनते हैं उन्हें हम शब्द कहते हैं। और शब्दों के मिलन से जो बनेगा, यानी कि कई दो या दो से अधिक शब्दों को यदि हम लिख दें साथ में मिला करके, तो उससे बनेगा वाक्य यानी कि सेंटेंस, लेकिन उसका कुछ अर्थ निकलना चाहिए। अब एक उदाहरण हम और देखते हैं। यहाँ पे लड़का, लड़का क्या है? एक शब्द है। ये कैसे बना है? वर्णों के संयोग से, वर्णों के मिलन से। ल, अ, ड़, अ, क और आ, इनके मिलन से, इन वर्णों के मिलन से लड़का शब्द बना है। और जब शब्दों को हम एक साथ लिखेंगे तो उससे वाक्य बन जाएगा, जैसा कि मैंने बताया। एक चीज और ध्यान दीजिएगा, ल क्या है? एक व्यंजन है, ये पिछले क्लासेस में मैंने बताया है। ल व्यंजन है, लेकिन इसके नीचे एक निशान लगा हुआ है, हल का निशान या फिर हलंत कहते हैं। जब भी किसी व्यंजन के नीचे इस तरीके से हलंत लग जाए तो वो अरहित हो जाता है, यानी कि उसमें से अ हट जाता है और ये आधे रूप में हो जाता है। जैसे अभी इसे हम ल नहीं कहेंगे, इसे हम कहेंगे ल, ठीक है, क्योंकि नीचे हलंत लगा यानी कि ये आधे रूप में है। तो ल और अ मिलके बनता है ल, ल और अ मिलके बनता है ल। ये क्या है? ड़, ड़ प्लस अ, इन दोनों के मिलन से बनता है ड़। और आधा क, आधा क का उच्चारण कैसे करेंगे? क और आ, इन दोनों के मिलन से बनता है का। तो ल ड़ का, इस तरीके से इन वर्णों के संयोग से बन गया लड़का। इतना आप समझ गए होंगे।
अब ये जो शब्द होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, अर्थ के आधार पर दो प्रकार के शब्द होते हैं। एक होता है सार्थक शब्द, दूसरा होता है निरर्थक शब्द। सार्थक का मतलब होता है वो शब्द जिसका कुछ अर्थ निकलता है उसे सार्थक कहेंगे, और वो शब्द जिसका कोई अर्थ निकलता ही नहीं है उसे निरर्थक कहेंगे। अब इसे कैसे समझेंगे, यहाँ देखिए, लड़का, पशु, फल, फूल, ये सब का कुछ मीनिंग है, इसीलिए इसे हम सार्थक शब्द कहेंगे। अब अक्सर हम अपने आम बोलचाल की भाषा में हम प्रयोग करते हैं चाय वाय। अब चाय का तो मतलब है लेकिन वाय का तो कोई मतलब नहीं है, तो ये हो गया निरर्थक। दाल शाल, ओ भाई दाल शाल खा लिया बोलते हैं, तो दाल क्या है? दाल है सार्थक शब्द, लेकिन शाल जो है ये है निरर्थक शब्द। तो ये समझ गए होंगे कि जिसका कोई अर्थ ना हो निरर्थक है। अब आते हैं वाक्य में। वाक्य जो कि मैंने आपको बता दिया है, यहां इस चित्र को ध्यान से देखिए, ठीक है ना, इस चित्र को देखने की जरूरत नहीं है, हम यहाँ देखते हैं। चलिए आइए यहाँ पे देखते हैं, ये वाले चित्र को ध्यान से देखिए। यहाँ पे बताया जा रहा है कि उड़ाई रमन ने पतंग, ये गलत है। इसे हम क्या कहेंगे? रमन ने पतंग उड़ाई, रमन ने पतंग उड़ाई। ये क्या है? एक मीनिंगफुल सेंटेंस है, यानी कि एक अर्थपूर्ण वाक्य इसे हम कहेंगे, ठीक है, जिसका कुछ मीनिंग निकलता है। और वही हम कहेंगे उड़ाई रमन ने पतंग, तो ये गलत तरीके से मेल किया गया है, ठीक है। तो यानी कि वाक्य इसे हम ना कह के सार्थक वाक्य इसे हम कहेंगे, यानी कि सार्थक समूहों का समूह और सा, सार्थक शब्दों का समूह वाक्य कहलाता है, ठीक है। अब इसके बाद हम आते हैं वाक्य के अंग। वाक्य के अंग यानी कि वाक्य हमने समझ लिया, हमने क्या क्या समझा कि जब अक्षरों को अलग अलग लिखा जाए वर्ण कहलाते हैं, उनको जोड़ दिया जाए, जोड़ करके लिखा जाए वो शब्द कहलाते हैं, और शब्दों को यदि जोड़ के कई शब्दों को एक साथ लिखा जाए जिसका कुछ अर्थ निकलता है तो वो वाक्य हो जाता है। अब इन वाक्य के दो अंग हैं, कितने अंग हैं? दो अंग हैं, उद्देश्य और विधेय। उद्देश्य क्या होता है? मान लीजिए कोई एक सेंटेंस, एक वाक्य है, जैसे बच्चा पतंग उड़ा रहा है, इसमें किसके बारे में बताया जा रहा है? बच्चा के बारे में, तो बच्चा हो गया उद्देश्य, ठीक है। और इसके बारे में क्या बताया जा रहा है कि ये पतंग उड़ा रहा है, तो पतंग उड़ा रहा है, एक मिनट, हम्म, तो ये पतंग उड़ा रहा है, ये जो है इतना, ये हो जाएगा विधेय, ठीक है। तो यदि कभी भी आपसे परीक्षा में पूछा जाता है कुछ सेंटेंस देके, कुछ वाक्य देके कि इसमें से उद्देश्य और विधेय छाटिए, तो जिसके बारे में कहा जा रहा है उसे हम उद्देश्य कहेंगे, और जिसके बारे में जो कुछ कहा जा रहा है वो पूरा विधेय हो जाएगा। यहाँ तक आप समझ गए होंगे।
उसी तरीके से एक और उदाहरण दिया गया है, मम्मी ने वीर की कमीज सिली। इसमें मम्मी क्या है? मम्मी उद्देश्य। वीर की कमीज सिली, ये क्या है? ये हो गया विधेय। ठीक है, वीर की कमीज सिली, ये हो गया विधेय। तो इस तरीके से हमने इस चैप्टर को समझा। बहुत आसान पाठ है, है ना। तो एक बार फिर से हम दोहरा लेते हैं। हमने ये सीखा है कि दो या दो से अधिक वर्णों का सार्थक समूह शब्द कहलाता है। शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। शब्दों के समूह से वाक्य बनता है। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। जिसके बारे में कहा जाए उसे उद्देश्य कहलाता है और उद्देश्य के बारे में जो कहा जाए उसे विधेय कहते हैं। ठीक है, तो ये पाठ बस इतना ही छोटा सा पाठ था। इसे आप बार बार दोहरा करके देखिए और इसके कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कीजिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। और जहाँ तक प्रश्न और उत्तर का सवाल है, इस पे हम बाद में चर्चा करेंगे। इसके जितने प्रश्न उत्तर इसका अभ्यास कीजिए और इस पे हम आपको होमवर्क और क्लास वर्क वगैरह सब करवाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.